नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। जींद के सरकारी अस्पताल से चोरी हुई कोरोना वैक्सीन को चोरों ने एक नोट लिखकर सॉरी पता नहीं था कोरोना की दवा है, यह माफीनामा लिखकर वापस लौटा दिया। चोर भले ही मानवता दिखाते हुए वैक्सीन वापस कर गया हो, लेकिन अब शायद ही इनका इस्तेमाल हो सके। कोरोना की वैक्सीन को एक निश्चित तापमान पर फ्रिज में रखा जाता है, ऐसा ना करने पर यह खराब हो जाती है। जानकारी के मुताबिक लगभग 12 घंटे तक फ्रिज से बाहर रही कोरोना की ये वैक्सीन और डोज अब इस्तेमाल के लायक नहीं है। फिर भी इस बारे में सिविल सर्जन ने मुख्यालय से गाइडलाइन मांगी है। बता दें कि देश में बढ़ते कोरोना वायरस संक्रमण के बीच हरियाणा के जींद से कोरोना वैक्सीन चोरी होने का मामला सामने आया था। हरियाणा के जींद जिला मुख्यालय स्थित नागरिक अस्पताल के पीपी सेंटर से चोरों ने कल 1710 कोरोना वैक्सीन चुरा ली थी, लेकिन जब इस चोर को पता चला कि उसने जो सामान अस्पताल से चुराया है उसमें कोरोना वैक्सीन रखी है, तो चोर ने ईमानदारी दिखाते हुए इसे लौटा दिया। चोरी की गई कोरोना वैक्सीन को चोर गुरुवार को थाने के बाहर चाय की एक दुकान पर खोखे में छोड़ गया। इसके साथ ही उसने वैक्सीन के साथ एक नोट भी छोड़ दिया, जिसमें लिखा है, सॉरी पता नहीं था कोरोना की दवाई है। बताया गया है कि चोर ने सिविल लाइन थाने के बाहर चाय की दुकान पर बैठे बुजुर्ग को एक थैला सौंपा और कहा कि ये थाने की मुंशी का खाना है। थैला सौंपकर वह तुरंत फरार हो गया। जब चाय वाले ने वह थैला पुलिस के पास पहुंचाया, वहां जब थैला खोला गया तो उसमें चोरी हुए कोविड-19 वैक्सीन के डोज के साथ दो लाइन का माफीनामा भी था। चोर ने लिखा था कि सॉरी, मुझे नहीं पता था कि ये कोरोना की वैक्सीन है। जींद के डीएसपी जितेंद्र खटकर ने बताया कि एक नकाबपोश बाइक सवार गुरुवार दोपहर करीब साढ़े बारह बजे चाय की दुकान पर आया और उसने एक बुजुर्ग आदमी को बैग दिया। उसने कहा कि इसमें थाने के मुंशी की रोटी है। बाद में बैग से चोरी हुए 1710 कोरोना के टीके बरामद हुए। जांच जारी है, लेकिन अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। जींद नागरिक अस्पताल की पीपी सेंटर से कोरोना वैक्सीन के अलावा कुछ फाइलें भी गायब हुई थी, लेकिन अभी तक उनका कोई सुराग नहीं लगा है। अब सिविल लाइन थाना पुलिस सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही है और नकाबपोश युवक का पता लगाने में जुट गई है। पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ चार सौ सत्तावन और 380 आईपीसी के तहत मामला दर्ज किया है। उन्होंने यह भी कहा कि हो सकता है चोर ने रेमडेसिविर इंजेक्शन के चक्कर में गलती से कोरोना वैक्सीन उठा ली हो।
बता दें कि जींद के नागरिक अस्पताल की पीपी सेंटर में बची हुई कोरोना की 1710 डोज को फ्रिज में रखा गया था। आधी रात को दो चोरों ने सेंटर के तालों को तोड़कर वैक्सीन चुरा ली। चोरी हुई वैक्सीन में 1210 कोविशील्ड और 440 कोवैक्सीन है। इसके साथ ही चोर दूसरे कमरे में रखी इंक्वायरी फाइलें भी चोरी कर कर ले गए। चोरी की घटना का पता गुरुवार को सुबह उस समय चला जब स्टाफ पीपी सेंटर पर पहुंचा। पुलिस ने पीपी सेंटर के सामने अस्पताल के पुराने भवन में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज को खंगाला, जिसमें दो युवक बैग के साथ दिखाई दे रहे हैं। ये कैमरे से बचने के लिए पार्क की ग्रिल से कूदकर पीपी सेंटर में घुसे थे। बता दें कि जब जनवरी में वैक्सीन की पहली डोज जिले में पहुंची थी तो 10 दिन तक वहां पुलिसकर्मी तैनात थे, लेकिन बाद में उन्हें हटा दिया गया। वैक्सीन का जिला भंडारण कक्ष होने के बावजूद वहां पर स्वास्थ्य विभाग ने ना तो कोई सुरक्षा गार्ड तैनात किया है और ना ही कोई कैमरे लगवाए हैं।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।